आप सबने ये क्रम अपने विचारों के अनुसार बनाया है यदि आपकी आग्या हो तो मैं इस क्रम को बदल भी सकता हूँ बस हमें अपने विचार बदलने होंगे मैंने फूरे पांच हजार फॉंड मुद्राय दी है जब से उपर नाम मेरा ही होगा पुरे गाउने विचार कर लिया है अब ये निश्या बदल नहीं सकता हां काका मुझे पता है पर अब ये बताईए काका कि क्या अपने अपनी घर की सभी स्वर्ण मुद्राएं दान कर दी हाँ मैं नगर सेठ हूं नगर सेठ मेरे पास बहुत सारी स्वर्ण मुद्राएं इससे कही अधिक इतनी अधिक कि तुम सोच भी नहीं सकते यह तो बहुत अच्छी बात है काका गोकुल में आप सबसे अधिक धन्मान है अच्छा भीमा काका आपने भी तो 2000 स्वर्ण मुद्राएं दान दी है ना और कितनी स्वर्ण मुद्राएं हैं आपके पास मेरे पास भी घर पर बहुत धन है अच्छा देवेंद्र काका आपने भी बहुत सा धन्दान दिया है ना आपके पास कितनी मुद्राएं है हाँ पुत्र इश्वर की बहुत कृपा है इसलिए मैंने यह दान किया है इसका अर्थ है आप सभी दान दाताओं के पास बहुत धन है अच्छा भोलू काका आपने कितनी स्वर्ण मुद्राएं दान दी है उत्र मेरे पास एक ही स्वर्ण मुद्रा थी वो भी मैंने दान में दे दिया जिसके पास एक स्वर्ण मुद्रा हो वो भला दान क्यों देगा अपने पास नहीं रख लेगा हाँ हाँ मैं सत्य कह रहाऊं कृष्ण मेरे पास केवल एक ही सुर्ण मुद्रा थी वो भी मैंने प्रभू के चरणों में आर्पित कर दी सुर्ण मुद्रा की तो छोड़ो कभी कभी एक समय की रोटी का भी अकाल पड़ता है इसका अर्थ ये है कि सबसे अधिक धन भोलू काका ने दिया है वल्लव काका ने नहीं इन्होंने तो अपने धन का एक छोटा सा अंच दान किया है और वो भी अपने स्वार थे तू ताकि इनका नाम शिला पट पर सबसे शिर्ष में लिखा जाए किन्तु बोलू काका को देखिये इनके पास एक ही स्वार्ण मुद्रा थी वो भी इन्होंने दान कर दी तो आप ही बताईए सबसे बड़ा त्याग किस नहीं किया बोलू काका ने तो बड़ा त्याग किया है इससाब से शिला खंट पर सरुत नथम नाम भोलू काका का ही होना चाहिए क्यों भाईयों? हाँ, आप हाँ, हाँ, हाँ भोलू काका की? जै भोलू काका की? जै भोलू काका की? जै हम सब के निश्य को बदलने वाले तुम कौन होते हो पच्चों का खेल समझाए और इस सबसे अधिग्धन मैंने दिया है तो शिला पटपे सबसे उपर नाम मेरा ही लिखा जाएगा नहीं प्रलब काना ने केवल अपना विचार रखा है और उसके विचार को समर्फन पूरे गाउने दिया है मैं भी उसके विचार से सहमत हूँ और यही अंतिमनेर्णा भी है अंधेर नगजने diverse राज़के लगता है काका से बात करने पड़ेगी झाल झाल